अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज हम बच्चों के लिए Headband बनाएंगे। स्लिप नॉट, एक दो तीन चार पाँच छः चेन्स, यहाँ पर आप निशानी रख लीजिए। एक दो तीन चेन आपने एक्स्ट्रा लेनी है और फिर आपने एक डबल क्रोशिया, दूसरा डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन्स और एक ही स्टिच के अंदर से आपने इस पंखड़ी को मुकम्मल करना है। अब हमने फिर से यहाँ पर एक दो तीन चेन और वापस उसी स्टिच के अंदर हमने दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक दो तीन चेन्स और वापस उसी स्टिच के अंदर स्लिप स्टिच। अब आपने एक दो तीन चेन्स और एक डबल क्रोशिया बनाना है। ये इस तरह से ये पंखड़ी मुकम्मल होगी। अब आपने यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः चेन्स बनानी है। यहाँ पर आपने निशानी रख लीजिए, एक दो तीन चार चेन्स और अब आपने डबल ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। ये इस तरह से बनेगा। अब यहाँ पर एक दो तीन चार चेन्स बनाकर आपने यहाँ पर स्लिप स्टिच से इसे बंद करना है। ये देखिए इस तरह से ये पीकॉक बन जाएगा और फिर आपने चार चेन्स लेनी है और इसको भी आपने सेम स्टिच के अंदर से इसको स्लिप स्टिच की मदद से बंद करना है। और अब आपने एक अगले स्टिच के अंदर एक और स्लिप स्टिच बनाना है। इस तरह से ये एक पत्ती बनेगी और ये एक फूल बनेगा। अब फिर से हमने यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः चेन्स बनानी है और यहाँ पर एक दो तीन चेन्स और यहाँ पर एक डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन्स, वापस इसी स्टिच के अंदर स्लिप स्टिच, एक पंखड़ी बन गई, एक दो तीन चेन्स एक डबल क्रोशिया, एक दो तीन, वापस उसी स्टिच के अंदर इसको बंद कर लीजिए। यहाँ पर ये जो फूल बन रहा है उसकी दो पंखुड़ियाँ हैं जो एक डबल क्रोशिया की मदद से बनी हैं। अब आपने यहाँ पर फिर से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह चेन्स बनानी है। फिर से अब आपने यहाँ पर एक फूल बनाना है, ये तीन चेन और दो डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन, सेम स्टिच, एक दो तीन और दो डबल क्रोशिया और एक दो तीन चेन्स, वापस उसी स्टिच के अंदर स्लिप स्टिच, एक दो तीन और आपने एक डबल क्रोशिया बनाकर इस फूल को मुकम्मल करना है। ये इस तरह से बन रहा है, लेकिन अब आपने देखना है आगे मैंने क्या करना है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः के बाद आपने एक दो तीन चार और एक डबल ट्रिपल क्रोशिया, ये एक पत्ती हम फिर से बना रहे हैं। चार चेन्स आपने यहाँ पर बनानी है और इसको बंद कर लीजिए। एक दो तीन चार चेन्स, सेम स्टिच पर इसको बंद करना है और एक फिर से अगले स्टिच के अंदर एक स्लिप स्टिच, इस तरह से। अब आपने एक दो तीन चार पाँच छः चेन्स, यहाँ पर आपने एक दो तीन चेन्स, एक डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन और सेम स्टिच के अंदर इसको बंद करना है। <clears throat> अब आप ये देखिए, ये हमने एक फूल बनाया, एक पत्ती है, दो पंखुड़ियाँ हैं एक फूल की, फिर एक फूल है, फिर एक पत्ती है। लेकिन ये जो हम फूल बना रहे हैं यहाँ पर हमने सिर्फ एक पंखुड़ी बनानी है। यहाँ पर दो हैं, यहाँ पर एक है। ये आपने डिफरेंट याद रखना है।
बारह चेन, एक दो तीन चेन्स और यहाँ पर आपने दो डबल क्रोशिया की मदद से एक फूल बनाना है। एक, एक दो तीन और ये एक ही स्टिच के अंदर इसे बंद कीजिए। एक दो तीन। ये बनाना बहुत आसान है और बहुत ही खूबसूरत लगेगा जब ये बच्चे इसको पहनेंगे। दो तीन और इसको यहाँ से बंद कर लीजिए। एक दो तीन और एक डबल क्रोशिया और फिर से आपने छः चेन के साथ दोबारा से इसको मुकम्मल करना है। ये देखिए, आपको जितनी लंबाई चाहिए उस हिसाब से इसको आप मुकम्मल कर लीजिए। चलें हम भी इसको मुकम्मल करते हैं। ये Hairband हमने मुकम्मल कर लिया। अब हमने इसको रबड़ के Hairband के साथ जॉइंट करना है। उससे पहले हम यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः और फिर से हम एक दो तीन चार और एक हम यहाँ पर डबल ट्रिपल क्रोशिया बनाकर एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये एक पत्ती हम मुकम्मल कर लेंगे और फिर से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस चेन्स हम यहाँ पर बनाएंगे। दस चेन जब हम यहाँ पर बना लेंगे तो फिर हम ये Hairband को इसके साथ इस तरह से इसके अंदर से गुजार लेंगे। इस तरह से गुजारने के बाद आपने ये जो फूल बना हुआ है यहाँ पर आपने इसको इस जगह पर इसको स्लिप स्टिच की मदद से जोड़ लेना है इस तरह से। अब आपने फिर से यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाना है और एक दो तीन चेन्स और इसी स्टिच के अंदर आपने इसको बंद करना है। फिर एक दो तीन चेन्स और दो डबल क्रोशिया, और एक, दो, तीन चेन्स सेम स्टिच के अंदर इसे बंद कीजिए। एक, दो, तीन, दो डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन चेन्स और वापस सेम स्टिच के अंदर इसे बंद करके मुकम्मल कर लीजिए। ये देखिए आप, इस तरह से ये एक फूल मुकम्मल हो जाएगा और ये हेयर बैंड इसके साथ जुड़ जाएगा। अब आपने क्या करना है, ये जो हमने यहाँ पर बारह चेन बनाई हुई थी, यहाँ इसके सेंटर तक हमने यहाँ पर आना है। इसके लिए हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः चेन्स बनाई और यहाँ पर फिर आपने एक, दो, तीन, चार एक्स्ट्रा चेन्स बनाई। डबल ट्रिपल क्रोशिया आपने यहाँ पर बनाकर ये एक आपने फिर से एक पत्ती बनानी है। एक, दो, तीन, चार, ये पीकॉक आपने बना लिया। एक, दो, तीन, चार चेन्स, सेम स्टिच के अंदर इसको ज्वाइंट कीजिए और एक अगले स्टिच के अंदर फिर से एक स्लिप स्टिच बनाकर ये एक पत्ती बना लीजिए। अब आपने क्या करना है, इसका अब आपने सिर्फ ध्यान इस तरह से रखना है कि एक, दो, तीन, चार, पाँच चेन्स और अब आपने यहाँ पर जो एक पंखड़ी बनी हुई है वहाँ पर आपने इसको स्लिप स्टिच की मदद से इसे बंद करना है और यहाँ पर अब आपने दो पंखड़ियाँ बनानी है। एक, दो, तीन चेन्स हो गई, एक डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन चेन, सेम स्टिच में बंद कीजिए इसे। एक, दो, तीन, एक डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन चेन्स और सेम स्टिच में इसे मुकम्मल कीजिए। ये देखिए यहाँ पर ये तीन पंखड़ियाँ बनेंगी।
अब हम यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ चेन्स बनाकर यहाँ पर इसको जोड़ लेंगे। अब फिर से एक डबल क्रोशिया सेम स्टिच के अंदर से गुजारेंगे, एक, दो, तीन चेन्स और फिर सेम स्टिच के अंदर इसको बंद करेंगे। एक, दो, तीन चेन और फिर से दो डबल क्रोशिया बनाते हुए इस फूल को हम मुकम्मल करेंगे। आपने याद रखना है कि एक फूल के अंदर हमने पांच पंखुड़ियाँ और एक फूल के अंदर हमने तीन पंखुड़ियाँ बनानी हैं और इसी तरतीब को आपने गौर से देखना है और ये आपने उसी तरह से मुकम्मल करनी है।
ये देखिए, ये भी पांच पंखुड़ियों के साथ एक फूल मुकम्मल हो गया। अब आपने फिर से एक दो तीन चार पाँच छः चेन्स बनाकर यहाँ पर भी आपने एक पत्ती बनानी है डबल ट्रिपल क्रोशिया से और एक चार चेन की मदद से पीकॉट। ये मुकम्मल हुआ। एक दो तीन चार चेन्स सेम स्टिच के अंदर बंद कीजिए और नेक्स्ट के अंदर आपने स्लिप स्टिच एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से आप ये देखिए, पहले हमने जो पंखुड़ियाँ बनाई हैं वहाँ पर हमें एक बनानी थी, अब ये दो बनी हुई हैं तो यहाँ पर हमने अब एक बनानी है। चेन को आप इस तरह से करीब लाकर देख लीजिए कि आया ये चेन्स का साइज़ बराबर है। अगर कम ज़्यादा हो जाए तो आप उसको उस हिसाब से सेट कर लीजिएगा या उतनी बना लीजिएगा, क्योंकि बाज़ औक़ात हमारी डोर में कमी ज़्यादती हो जाती है क्रोशिया की चेन जब हम बना रहे होते हैं। अब ये देखें, यहाँ पर इस तरह से तीन बन गई, यहाँ से इस तरह से ये तीन बनी।
ये फ़र्क आपने याद रखना है।
अब आपने फिर से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ चेन्स बनाकर आप देख लीजिए कि ये इसके बिल्कुल करीब आ रहा है कि नहीं, तो फिर आप देख लीजिए उस हिसाब से इसको चेन को मुकम्मल कर लीजिए। अब फिर से आपने यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाना है और इस तरह से ये आपने फूल मुकम्मल करना है। चलें, ये मैं भी मुकम्मल करती हूँ और आप भी मुकम्मल कीजिए और मुकम्मल करके हम फिर वापस आते हैं। हमने मुकम्मल कर लिया है। एक सिरे पर हमने इसको Hairband के साथ जोड़ दिया हुआ था, अब हम इसको दूसरे सिरे के साथ भी जोड़ेंगे।
आखिर में भी हमने ये फूल जो मुकम्मल किया है उसके साथ भी हमने एक पत्ती बनाई है और ये हमने पांच एक्स्ट्रा चेन बनाई हुई है इस पर। अब हम क्या करेंगे, बस अब आपने इसको इस तरह से Hairband को अंदर रखना है और ये जो हमने पांच चेन्स बनाई हुई हैं यहाँ से हम इसको आपस में जोड़ देंगे। ये हम इसकी आखिरी चेन को पकड़ेंगे यहाँ से और यहाँ पर स्लिप स्टिच की मदद से इसको हम बंद कर देंगे। इसको मजबूत करने के लिए आप चाहें तो एक, दो, तीन और ये चार, चार मरतबा आप इसको मज़ीद स्लिप स्टिच बना सकती हैं। इस तरह से ये मजबूत हो जाएगी। आप ये देखें, ये इस तरह से इसके साथ जुड़ गई है। Hairband हमने मुकम्मल कर ली है, आपके सामने है। ये देखिए कितनी खूबसूरत सी ये Hairband मुकम्मल हो गई है। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा इजाफा करेंगे, वो ये कि हमने ये जो Hairband लगाया है इसको हम इस तरह से डोर के साथ बांध देंगे, जिससे ये और भी खूबसूरत हो जाएगा। चलें देखते हैं कि ये हम किस तरह से इसको बांधते हैं। आपने इसके सेंटर को इस तरह से पकड़ लेना है और डोर को लेकर, ये देखिए डोर को आपने इस तरह से यहाँ पर आपने एक फंदा सा बना लेना है और इस तरफ एक सिरा। अब आपने क्या करना है कि ये जो एक्स्ट्रा डोर है जो हमारे पास, इसको हमने यहाँ से शुरू करना है। ये देखिए इस तरह से हम इसको ऊपर की तरफ लेकर जाएंगे। अब ये देखें, ये जो हमारे पास डोर बची हुई है, यहाँ पर ये जो एक फंदा बना हुआ है, इसके अंदर से हमने इसको गुजारना है इस तरह से, और इसको यहाँ से आप पकड़ के निकाल लीजिए। अब क्या करना है, ये देखिए ये जो है ये सिरा हमने पकड़ना है और ये सिरा भी हमने इस तरह से पकड़ के रखना है। इसको आप दबाएंगे तो ये नीचे की तरफ चला जाएगा फंदा और ये अंदर की तरफ चला जाएगा। इसको भी आप खींच कर टाइट कर लीजिए और अब आपने इन दोनों सिरों को काट लेना है।
अब आप देखें कि आपको इसकी डोर नज़र नहीं आ रही कि इसका सिरा कहाँ था और ये कहाँ से शुरू हो रहा है।
ये Headband जो मैंने बनाई है, इसको आप बच्चों के फ्रॉक की बेल्ट के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकती हैं।
Hairband मैंने मुकम्मल कर ली हैं। अब आप देख सकते हैं कि मैंने दो कलर में बनाई हैं और दोनों ही रंगों में ये बहुत ही खूबसूरत दिख रही हैं। अब मैं आपको इसको करीब से इसका डिज़ाइन दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखने में इस तरह से होगा। उम्मीद करती हूँ कि मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ Like और Share करना मत भूलिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Subscribe कीजिए। बहुत जल्द अपनी नई वीडियो के साथ फिर आऊँगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।